जनपद में खाद की किल्लत के चलते भारतीय किसान यूनियन अम्बावता गुट के किसानों ने शुक्रवार को राजीव भवन में अनिश्चितकालीन धरना शुरू कर दिया है। उन्होंने कोऑपरेटिव सोसाइटी पर खाद की कालाबाजारी करने का आरोप लगाया है।
भारतीय किसान यूनियन के लगभग एक दर्जन किसान हैं, आज राजीव भवन के मुख्य परिसर में आकर धरने पर बैठ गए हैं। आइए इनसे बात करते हैं, किस मांग को लेकर आज यहाँ धरना दिया जा रहा है। आपका शुभ नाम?
मेरा नाम उदयवीर सिंह सरपंच है, मैं जिला संयोजक हूँ भारतीय किसान यूनियन अम्बावता का।
उदयवीर जी, आज किस बात को लेकर किसान यहाँ अपना पर्स बिछा कर बैठना पड़ रहा है आपको?
ऐसा है जो साहब, मैं आपके चैनल के माध्यम से बता दूं कि खाद डीएपी की सबसे बड़ी समस्या है। आलू की बुवाई हो रही है, गेहूं की बुवाई हो रही है, डीएपी नहीं है। डीएपी है भी है, लालाओं के गोदामों में भरा हुआ जो पंद्रह सौ में मिल रहा है। किसान को डीएपी बारह सौ रुपये मिलना चाहिए, वो नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं मिल रहा है? एआर साहब ने टाइम दिया था ज्ञापन लेने का, हम यहाँ एआर साहब को ज्ञापन देने के लिए आए, एआर साहब ऑफिस में नहीं है, इसीलिए हम धरना दे के फर्श पर बैठ गए।
कितने बजे आ गए आप लोग यहाँ?
हम यहाँ पौने बारह बजे बैठ गए हैं आके।
कब तक बैठे रहेंगे यहाँ?
जब तक खाद की समस्या का समाधान नहीं होगा यहीं बैठेंगे और ये धरना अनिश्चितकालीन होगा। और यहाँ समाधान नहीं हुआ तो उसमें हमारा ज्ञापन में दो दिन का समय हमने दिया है, हम यमुना एक्सप्रेस से जाम करेंगे दो दिन बाद, अगर समाधान नहीं हुआ तो।
ये किसान यूनियन के कौन कौन से गुट के इसमें शामिल है लोग?
केवल भारतीय किसान यूनियन अम्बावता के। जी,
तो अभी कोई अधिकारी नहीं आया है।
अभी कोई अधिकारी नहीं आया।
तो देखिए, भारतीय किसान यूनियन अम्बावता गुट के यहाँ कार्यकर्ता हैं और उनका उन्होंने कहा कि ये यहाँ आज ज्ञापन देने आए थे, लेकिन अभी तक कोई अधिकारी ना इनका ज्ञापन लेने नहीं आया है, इसलिए अनिश्चितकालीन धरना देकर यहाँ बैठ के उनकी मांग है कि दो दिन का अल्टीमेटम उन्होंने दिया कि खाद की अगर आपूर्ति किसानों को सही ढंग से नहीं होती है, बारह सौ रुपये में डीएपी अगर उपलब्ध नहीं कराया जाता है तो फिर यमुना एक्सप्रेस वे यानी अड़तालीस घंटे बाद फिर वो यमुना एक्सप्रेस वे पर जाएंगे और उसको जाम करेंगे। अब देखना यह है कि इन किसानों की जो मांग है, डीएपी की जो इनकी आपूर्ति की जो प्रमुख मांग है, उसको पूरा करने के लिए प्रशासन ने क्या आश्वासन देता है, या फिर ये किसान ऐसे ही यहाँ धरना प्रदर्शन करते रहेंगे। और दो दिन बाद का इनका जो अल्टीमेटम है, प्रशासन को उसे भी गंभीरता से लेना चाहिए, क्योंकि किसान अगर परेशान रहेगा तो निश्चित ही ये लोग जो जाम करने की बात कर रहे हैं फिर वो कदम भी उठा सकते हैं। तो एक्सप्रेस में जाम ना हो और किसी को कोई परेशानी ना हो और किसानों की भी जो समस्या है वो भी शीघ्र हल हो, इस ओर प्रशासन को कदम उठाना चाहिए। Gnine news के लिए कैमरा पर्सन रिंकू वर्मा के साथ सुशील गोस्वामी, मथुरा।